Hello friends, welcome to my channel. जैसा कि हर एक वीडियो की तरह आज फिर से हम लोग इस कहानी को पढ़ेंगे। सिर्फ कहानी ही नहीं पढ़ रहे हैं, साथ ही साथ में हम लोग कुछ ग्रामेटिकल्स को भी सीख रहे हैं। तो आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को कंप्लीट देखें ताकि अच्छे से समझ में आए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा स्टोरी है Friends and their treasure. तो Friends का मतलब होता है दोस्त, क्या दोस्त, और जहाँ अगर एस लगा हुआ है तो उसका मतलब जानना है कि एक, एक से ज़्यादा दोस्त, तो Friends दोस्त, एंड their treasure उन लोगों का खजाना। ट्रेजर माने खजाना, देयर माने उनका, तो दोस्त और उनका खजाना। तो कुछ यूं ही हमारा स्टोरी है। तो चलिए let's begin, शुरू करते हैं। वंस एक बार, वंस एक बार, देयर वर, इसको वेयर नहीं पढ़ना है, वर पढ़ना है। There were two friends in a village named Ram and Raj. क्या बोल रहा है, दो दोस्त था। वेयर मने होता है था, वॉज और वर का मतलब होता है था। तो देयर वर था दो दोस्त, टू Friends मने दो दोस्त। देयर मने होता है वहाँ, लेकिन यहाँ पर देयर मने वहाँ नहीं है। देयर जो है ना यहाँ पर सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए यूज़ किया गया है, बस इसको ऐसे ही समझना है अभी फ़िलहाल। तो क्या बोल रहा है, देयर वेयर टू Friends, दो दोस्त था, इन अ विलेज एक गांव में, नेम्ड मने नाम था, नेम्ड मने नाम था, ठीक है। राम एंड राज, क्या क्या नाम था, एक का नाम राज था, दूसरे का नाम राम था। तो they were not only friends, वे लोग केवल, ओनली मने केवल, तो वे लोग केवल दोस्त ही नहीं थे, ठीक है। दे वर not only, वे लोग केवल नहीं थे दोस्त, और क्या थे चलिए सुनते हैं। बट लेकिन, also partners in the business, in the business sorry, but also partners in their business. सिर्फ वे लोग दोस्त ही नहीं थे, नहीं था बल, आ, लेकिन ऑल्सो पार्टनर्स, और क्या थे, साथी थे, क्या थे, साथी, इन देयर बिजनेस, तो उन लोगों का बिजनेस में। हाँ तो समझिए पार्टनर्स, देखिए बिजनेस किसको बोलते हैं, कारोबार, तो वो लोग कारोबार में साथी भी थे। तो दे वर वेरी सक्सेसफुल, वो लोग बहुत ही ज़्यादा क्या बोलते हैं, सफल था। दे वर, वे लोग था, तो यहाँ पर दे लगाए तो थे बोलिए, तो वे लोग थे वेरी सक्सेसफुल, बहुत ही ज़्यादा सफल, इन देयर बिजनेस, अपने कारोबारों में, ठीक है। तो Ram was intelligent, Ram was intelligent, तो राम जो था ना इंटेलिजेंट था, इंटेलिजेंट मतलब तेज, क्या राम तेज था, and hard working, hard working, तो हार्ड वर्किंग किसको बोलते हैं, जो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है, परिश्रमी, ठीक है। तो राम जो था इंटेलिजेंट भी था एंड हार्ड वर्किंग, परिश्रमी भी था, बट लेकिन बट लेकिन राज जो था वॉज वेरी लेजी, बहुत ही ज़्यादा आलसी था। लेजी मतलब आलसी, बहुत ज़्यादा आलसी था Raj. Their fame had spread far and wide. अब देखिए देयर फेम का मतलब क्या होता है? फेम मतलब नाम, समझ रहे हैं? नाम जैसे हम लोग बोलते हैं ना, उसका नाम बहुत है इस अगल बगल के क्षेत्र में, उसी तरह फेम होता है नाम, प्रसिद्धि, ठीक है। तो उन लोगों का प्रसिद्धि जो था ना, स्प्रेड फैल चुका था, हैड स्प्रेड फैल चुका था, फार एंड वाइड बहुत दूर दूर तक, फार एंड वाइड माने दूर दूर तक। दैट की, अब देखो बहुत उन लोगों का जो नाम था बहुत दूर दूर तक फैल चुका था। स्प्रेड माने फैलना, और हैड स्प्रेड यहाँ पर हैड का यूज़ हुआ है मैंने परफेक्ट है पास्ट का। तो दे वेर इनवाइटेड, उन लोगों को निमंत्रित किया जाता था। ये पैसिव यूज़ हुआ है यहाँ पर, पैसिव वॉइस का। आप टेंशन ना लें, हम पैसिव भी लाएंगे इसमें। तो दे वेर इनवाइटेड, उन लोगों को आमंत्रित किया जाता था, इनवाइटेड बाय मेनी बिजनेसमैन। तो किसके द्वारा? बिजनेसमैन के द्वारा। मैनी मैंने बहुत सारे बिजनेसमैन के द्वारा उन लोगों को इनवाइट करता था। फ्रॉम अदर किंगडम्स टू, दूसरे समझा, किंगडम्स माने साम्राज्य, अदर माने दूसरा, तो दूसरा साम्राज्य से भी बहुत सारे बिजनेसमैन उन लोगों को इनवाइट करता था, आमंत्रित करता था। चलिए फ्रेंड्स अब आगे हम लोग शुरू करते हैं। तो कुछ ऐसा है हमारा आगे। बोथ the friends, वो दोनों दोस्त, बोथ मने दोनों, फ्रेंड्स मने दोस्त, वो दोनों दोस्त ट्रेवल्ड यात्रा करता था। ट्रेवल मने यात्रा करना और ट्रेवल्ड मने यात्रा करता था। यहाँ पर वर्ब टू यूज हुआ है पास्ट के फॉर्म में, ठीक है। तो वो दोनों फ्रेंड यात्रा करता था टू दीज किंगडम, ये सारे साम्राज्य जहाँ से उसको इनवाइट किया जाता था, मैंने आमंत्रित किया जाता था, वहाँ लोग जाता था साम्राज्य। एंड और रिटर्न्ड वापस होता था, रिटर्न मने वापस होना और रिटर्न्ड मने वापस होता था। विथ ह्यूज मनी, बहुत पैसे के साथ। ह्यूज मनी मने बहुत पैसा, विथ मने साथ, तो बहुत पैसे के साथ वो लोग वापस होता था। अब फिर बोल रहा है they had to be constantly, constantly travelling to various kingdoms. अब देखिए इसका मतलब, दे हैड टू बी, यहाँ तक एक, एक साथ मतलब समझिए, उन लोगों को जाना था, they had to be constantly, उन लोगों को लगातार, यहाँ पर सुनिए, they had to be constantly travelling, constantly मैंने लगातार, कॉन्स्टेंटली मैंने लगातार, तो उन लोगों को लगातार ट्रैवलिंग करना था, यात्रा करना था, टू वेरियस किंगडम्स, बहुत सारे साम्राज्य में, बहुत सारे साम्राज्यों का भी बोल सकते हो आप। तो उन लोगों को they had to be constantly, constantly में लगातार, ट्रैवल में ना यात्रा करना, तो उन लोगों को लगातार यात्रा करना था। कहाँ? तो बहुत सारे, वेरियस मैंने बहुत सारे, डिफरेंट डिफरेंट किंगडम, साम्राज्यों का। सो, इसीलिए Ram said to Raj, Ram ने राज से कहा, राम ने राज से कहा, डियर फ्रेंड, प्यारे मित्र, प्यारे दोस्त, we have earned huge amount of money. तो राज ने क्या बोला, राम ने क्या बोला राज से, राम सेड टू राज, राम ने राज से कहा, मेरे दोस्त, वी हैव अर्नड, हम लोग कमा चुके हैं। देखिए अर्न माने कमाना, ठीक है, तो ध्यान रखना है, वी हैव अर्नड वर्ब थ्री, तो इसका मतलब प्रेजेंट का परफेक्ट यूज हुआ है, ठीक है। हम लोग कमा चुके हैं ह्यूज मनी, बहुत पैसा, huge amount of money, money माने पैसा, अमाउंट माने बात, मात्रा, तो हम लोग बहुत सारे मात्रा में पैसा कमा चुके हैं। वी हैव टू कीप, हमें रखना होगा, कीप माने रखना, we have to keep, have to माने होगा, ठीक है, तो वी हैव टू कीप हमें रखना होगा, इट माने पैसे को, सेफ माने सुरक्षित, क्या सेफ माने सुरक्षित, वाइल जब तक, वी आर अब्रॉड जब तक हम लोग विदेश में हैं, जब तक हम लोग अब्रॉड माने विदेश, देश के बाहर, विदेश, ठीक है। क्या बोल रहा है, हमें इसको सेफ रखना पड़ेगा, सुरक्षित, वाइल माने जब तक या फिर दौरान, वी आर अब्रॉड जब तक हम लोग कहाँ हैं, तो विदेश में हैं। That is true Ram, that is true Ram माने यह तो सही बात है राम, ट्रू माने सही यानी सच, यह तो सच है राम, ठीक है। अब चलिए आगे पढ़ते हैं, तो आगे कुछ इस तरह का है, we shall dig a pit, we shall dig हम लोग खोदेंगे, डिग माने खोदना, डिग माने खोदना, तो वी शैल डिग हम लोग खोदेंगे, ए पिट एक गड्ढा, एक गड्ढा, अंडर द ट्री पेड़ के नीचे, अंडर माने के नीचे, तो पेड़ के नीचे, नियर द टेम्पल मंदिर के नज़दीक, नियर माने नज़दीक, टेम्पल माने मंदिर। क्या बोल रहा है, हम लोग एक गड्ढा खोदेंगे, डिग माने खोदना, पिट माने एक पिट खोदेंगे, गड्ढा खोदेंगे पेड़ के नीचे, अंडर के नीचे, नियर माने नज़दीक, द टेम्पल माने, अ, क्या बोलते हैं उसको, तो मंदिर के नज़दीक, एंड गो अब्रोड फिर हम लोग कहाँ चले जाएंगे, विदेश, गो अब्रोड तब हम लोग जाएंगे, ठीक है। फिर बोल रहा है कि no one will have the courage to steal from the temple, no one माने किसी को, no one will have the courage किसी को साहस नहीं होगा, no one will have the courage तो किसी को करेज माने साहस, क्या साहस, तो बोल रहा है no one will have the courage किसी को साहस नहीं होगा, टू स्टील चुराना, स्टील माने चुराना या फिर चोरी करना, फ्रॉम द टेम्पल मंदिर से चोरी करना। बात सही है, अगर आप कोई भी चीज़ मंदिर या मस्जिद में रखते हैं कुछ रिलीजियस धार्मिक जगह पर, तो आदमी वहाँ से जल्दी कुछ सामान को उठाता नहीं है। तो वही क्या बोल रहा है, तो राम बोल रहा है, ठीक है, कि हम लोग अगर वहाँ रख दें तो किसी को हिम्मत नहीं होगा, साहस नहीं होगा चुराना मंदिर से। बात तो सही है, वो बोला उसने। तो our money will be safe, हमारा जो पैसे है ना, विल बी होगा सुरक्षित, सेफ माने सुरक्षित, टिल वी रिटर्न जब तक हम लोग वापस आते हैं, वी रिटर्न माने वापस आते हैं, टिल माने जब तक, हमारा पैसा सेफ होगा जब तक हम लोग वापस आते हैं। रिप्लाइड राज, किसने बोला, तो राज ने बोला। किसने बोला, राज ने।
तो अब देखिए यहाँ पर taking heed of Raj advice, देखिए यहाँ पर सुनना है, टेकिंग हीड मैंने हीड मैंने ध्यान रखना, हीड मैंने ध्यान, ऑफ राज एडवाइस, राज का सलाह। तो क्या बोल रहा है, राज का सलाह का ध्यान रखते हुए, राज का सलाह का ध्यान, टेकिंग हीड मैंने ध्यान रखना, ठीक है। तो ध्यान रखते हुए दे डग, उन लोगों ने खोदा। देखिए डी आई जी डिग मैंने होता है खोदना, डग मैंने खोदा, उसी का वर्ब टू है। तो दे डग, उन लोगों ने खोदा, ए पिट, एक गड्ढा, अंडर द टेम्पल ट्री, तो न, ए, मंदिर के पेड़ के नीचे, मंदिर के पास जो पेड़ था ना, तो मंदिर के पेड़ के नीचे क्या खोदा, तो डग मैंने खोदा एक गड्ढा। एंड लेफ्ट अब्रोड, और कहाँ निकल पड़ा, तो विदेश। Left L E A V E leave मैंने निकलना, लेफ्ट मैंने निकला, कहाँ, तो अब्रोड के लिए, विदेश के लिए। और फिर आगे क्या है, राम एंड राज, राम और राज तो जो थे ना, रिटर्न्ड वापस हुआ, रिटर्न्ड वापस हुआ, आफ्टर ए फ्यू मंथ्स, कुछ महीने के बाद, आफ्टर मने बाद, फ्यू मंथ्स मने कुछ महीना, एंड और डग द पिट, माने वो जो गड्ढा था ना जिसमें वो लोग पैसे रखा था, तो डग मने खोदा, the pit to take their money, to take their money, तो उन लोगों ने गड्ढा को खोदा, डग मने खोदा, द पिट गड्ढा को, टू टेक लेने के लिए, देयर मनी उन लोगों का पैसा, टेक मने लेना, देयर मनी उन लोगों का पैसा, रुपया, जो भी बोलना है आपको। बट लेकिन they were shocked, they were shocked, लेकिन वो लोग तो झटके में पड़ गया, दे वेयर शॉक्ड, शॉक्ड मने शॉक मने होता है झटका, ठीक है। तो वे दे वेयर शॉक्ड, वे लोग झटका हो गया। हम्म, क्या देखकर, टू सी देखकर, टू सी देखकर, दैट की देयर मनी उन लोगों का पैसा जो था वॉज मिसिंग गायब था, वॉज मिसिंग माने गायब। क्या बोल रहा है, उन लोगों का पैसा जो था मिसिंग था, गायब था। तो चलिए बने रहिए, अभी आगे भी पढ़ते हैं हम लोग। हम्म, तो हमारा यहाँ से कुछ इस तरह होता है शुरू। द मैटर, और वो जो मामला था, मैटर जो कि दोनों जानता था लेकिन पैसा हो गया गायब, तो वो जो मामला था वॉज टेकन ले गया, वॉज टेकन ले गया, यहाँ पर भी पैसिव यूज हुआ है, टू द पंचायत। तो कहाँ पर ले गया उस मामला को, पंचायत में ले गया। तो देयर वहाँ पर, देयर वहाँ पर, राम सेड, वहाँ पर जाके क्या बोला राम ने, राम ने बोला, हाँ राम सेड, राम ने कहा, रिवर्ड, हाँ रिवियर्ड, क्या revered, revered panchayat head, revered panchayat head. तो देखिए पंचायत माने होता है ग्राम, ठीक है, माने कोई भी आ, होता है ना किसी भी गांव का पंचायत, तो उसी तरह पंचायत में ले गया। होता है जब भी कोई लड़ाई वड़ाई करता है तो पंचायत वाला उसको सॉल्व करता है, तो उसी तरह उसको मैटर को ले गया पंचायत में। तो बोलता है रिवियर्ड पंचायत हेड, रिवियर्ड मतलब जैसे होता है ना आदरणीय, गांव पंचायत हेड, हेड पंचायत हेड में ना पंचायत का मुखिया, ठीक है। तो बोलता है आदरणीय पंचायत का मुखिया, ओनली राज, केवल राज, एंड माई सेल्फ, केवल राज और मैं, न्यू मैंने जानता था, that that there was money buried beneath the tree. अब इसका मतलब समझते हैं, क्या बोल रहा है कि आदरणीय पंचायत के मुखिया ओनली राज, सिर्फ राज, एंड माई सेल्फ और मैं, न्यू जानता था, N O W K N O W मैंने जानना, नो मैंने जानना, उसी का न्यू जानता था कि देयर वाज मनी, कि वहाँ पैसा गड़ा था, बरीड मैंने B U double R Y, bury मैंने गाड़ना, बरीड मैंने गड़ा। हम्म, क्या बोल रहा है कि सिर्फ मैं मैंने राज और मैं जानता था, न्यू मैंने जानता था कि वहाँ पर पैसे गड़े हैं, बिनीथ द ट्री पेड़ के नीचे, बिनीथ मैंने भी होता है के नीचे, तो बिनीथ द ट्री पेड़ के नीचे बरीड मैंने गड़ा था पैसा। सिर्फ वो कौन कौन जानता था, राज और राम जानता था। तो चलिए क्या हो रहा है, kindly enquire into the matter, kindly मैंने कृपा करके, एनक्वायर जांच करें, इनटू द मैटर मामला का, ठीक है, इंक्वायर मैंने होता है जांच करना, एंड और गिव अस जस्टिस हमें इंसाफ दीजिए, गिव मैंने देना, अस मैंने हमें, जस्टिस मैंने इंसाफ, तो कृपा करके इस मामले का जांच करें और हमें क्या दें, इंसाफ दें। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं अब हम लोग यहाँ। तो राम राज सेड, किसने बोला, राज ने बोला, राज ने बोला, I did not steal the money me lord. क्या बोल रहा है कि आई डिड नॉट स्टील, मैंने नहीं चुराया, स्टील माने चुराना, मैंने नहीं चुराया पैसे। किसने बोला, तो राज ने, मी लॉर्ड मैंने मेरे आका, ऐसा भी आप समझ सकते हैं इसको, इसका कोई परफेक्ट मीनिंग नहीं है। हाँ, तो the tree will tell witness for me. तो राज क्या बोल रहा है कि मैंने तो पैसे नहीं चुराए, ये जो पेड़ है ना, द ट्री, पेड़ विल टेल बोलेगा, विटनेस गवाह, विटनेस माने गवाह, फॉर मी मेरे लिए, फॉर मी माने मेरे लिए, ठीक है। क्या बोल रहा है, ये ट्री मेरे लिए गवाह देगा, हाँ, विल टेल ने कहेगा, देगा, विटनेस गवाह, फॉर मी मेरे लिए। He then turned and ask the tree, O tree tell the truth. हम्म, वह तब, देन माने तब, वह तब मुड़ा, टर्न माने मुड़ना और टर्न माने मुड़ा, तो देन टर्न्ड वह मुड़ा, एंड आस्क्ड और पूछा पेड़ से कि ओह ट्री, ओ पेड़, टेल द ट्रूथ सच को बोलो, सच को बोलो। तो from inside the tree, from inside the tree came a voice, मैंने पेड़ के अंदर से, इनसाइड मैंने अंदर से, फ्रॉम मैंने से, तो पेड़ के अंदर से केम मैंने आया, सी ओ एम ई कम मैंने आना और केम मैंने सेकेंड फॉर्म है, तो आया ए वॉइस एक आवाज, मिलॉर्ड मेरे आका, It is Ram, it is Ram who is the thief. अब क्या बोल रहा है कि बोल रहा है कि राम ने पैसे को चुराया। राम ने, देखिए it is Ram, ये वह राम है, who is the thief, जो चोर है, थीफ माने चोर, थीफ माने चोर। तो वही बोल रहा है कि यह राम है जो कि चोर है। अब क्या बोल रहा है, तो किसने पूछा, यहाँ भी देखना पड़ेगा। राज ने बोला कि मैंने नहीं चुराया, लेकिन पेड़ क्या जवाब दिया कि राम चोर है। तो he has stolen the money himself. Hmm, stolen माने उसने चुराया है, स्टील का थर्ड फॉर्म है स्टोलन, स्टील माने चुराना, स्टील स्टोलन चुराया है, पर, पर प्रेजेंट का परफेक्ट है, तो उसने चुराया है पैसे को, हम्म, himself, he has stolen the money himself, उसने अपने से पैसे को चुराया। एंड is now cheating, और अब वह चीट कर रहा है, धोखा दे रहा है कि मैंने पैसा नहीं लिया। देखना, राज ने बोला कि मैंने पैसे नहीं चुराया, पेड़ मेरे लिए गवा देगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पर पेड़ क्या बोल रहा है कि नहीं, राम ने पैसे को चुराया। अब देखिए क्या होगा। अब और क्या बोल रहा है कि he has stolen the money, बोल रहा है कि पेड़ ने बोला राम चोर है, राम चोर है, और उसी ने पैसे को चुराया है और अब वो चीट कर रहा है, मैंने धोखा दे रहा है। अब देखिए the panchayat people, the panchayat people, और वहाँ पंचायत के जो आदमी थे, लोग थे, पीपल माने लोग, हाँ जो भी लोग थे, वेयर अस्टोनिश्ड, अस्टोनिश्ड माने श-, अ, क्या बोलते हैं उसको, आश्चर्य, हम्म, तो वेयर अस्टोनिश्ड क्या हो गया, तो वे लोग आश्चर्य हो गया, हाँ पंचायत के लोग जो थे आश्चर्य हो गया। ऑन हियरिंग सुनकर, हियर माने सुनना, ऑन हियरिंग माने सुनकर, the tree speak पेड़ का बोलना, कोई पेड़ बोलता है क्या, नहीं ना। तो पंचायत के जितने भी लोग थे क्या हो गए, आश्चर्य हो गए। देखिए यहाँ पर क्या चल रहा है, कॉन्स्पिरेसी कैसा चल रहा है। राज ने बोला कि पेड़ मेरे लिए गवा देगा, राज बोल रहा है तो थोड़ी ना पेड़ बोलता है, इसका मतलब ये तो कुछ सेट करके रखा होगा, जैसे पता चल रहा है, आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो पंचायत के जो लोग थे आश्चर्य हो गए सुनकर पेड़ का बोलना। दे वेयर, वे लोग, they were about to confirm, confirm माना पूरा हकीकत, ठीक है। तो they were about to confirm, वे लोग कंफर्म करने ही वाले थे, कंफर्म माना पक्का, करने ही वाले थे कि Ram was the culprit, Ram जो है दोषी है, अपराधी है। तो सुनना है, कल्प्रिट माना दोषी, ठीक है। तो यहाँ पर समझना है, राज ने बोला कि पेड़ से पूछो और पेड़ ने बता दिया राम, इसका मतलब कुछ तो चल रहा है। तो जैसे ही वे लोग कंफर्म करने वाला था कि राम जो है कल्प्रिट है, दोषी है, तो राम देखो अब क्या कर रहा है। Ram took a burning piece of wood and set fire to the half dried tree. तो राम ने लिया, टी ए के टेक मने लेना, टुक मने लिया, तो राम ने लिया a burning piece of wood मने जलता हुआ एक लकड़ी का टुकड़ा, वुड मने लकड़ी, पीस मने टुकड़ा, बर्निंग मने जलता हुआ।
तो क्या लिया, एक लकड़ी का टुकड़ा जलता हुआ, एंड और सेट फायर आग लगा दिया। सेट फायर माने आग लगा देना, तो इसने क्या किया, सेट फायर आग लगा दिया। To the half dried tree, half माने आधा सूखे पेड़ को, आधा सूखे पेड़ को, डी आर वाई ड्राई माने सूखा और ड्राइड वर्ब टू सूखा पेड़। हम्म, तो उसने आधा सूखा पेड़ को क्या किया, तो उन्होंने लगा दिया आग। अब क्या हो रहा है, सडनली अचानक, someone came running from inside the hole of the tree trunk. अब चलिए पढ़ते हैं हम लोग। समवन मने कोई, केम आया, सी ओ एम ई कम मने आना, केम मने आया, तो अचानक कोई आया, रनिंग दौड़ता हुआ, रनिंग रन मने दौड़ना, उसी का वर्ब फोर यूज हुआ है। तो कहानी के हिसाब से हम लोग मतलब को भी सेट करते हैं। तो अचानक कोई दौड़ता हुआ आया, फ्रॉम इनसाइड अंदर से, फ्रॉम इनसाइड, अब देखिए किसके अंदर से तभी पता चलेगा। तो इनसाइड अंदर से आया दौड़ता हुआ, the hole of the tree trunk, tree trunk तो पेड़ के अंदर जो होल था, छेद था ना, पेड़ देखिए कोई मोटा मोटा पेड़ होता है ना, उसके अंदर छेद होता है। ट्रंक माने क्या हो गया, तना, बीच में पेड़, जैसे मान लीजिए ये हुआ पेड़, तो इसी के शुरुआती हिस्से को बोलते हैं ट्रंक। तो उसी में जो पेड़ के ट्रंक था, पेड़ के जो ट्रंक था, ठीक है, तो ट्री ट्रंक के छेद से, छेद देखिए ट्री ट्रंक के छेद के अंदर से दौड़ता हुआ एक आदमी आया। द विलेजर्स, तो गांव वाला जो था, caught hold of the person, देखिए गांव वालों ने, गांव वालों ने C A T C H catch मैंने पकड़ना, काउट मैंने पकड़ लिया, hold of the person, caught hold उस आदमी को पकड़ लिया, एंड और फाउंड और पाया कि that to be Raj father. अब देखिए वो जो आदमी था किसके पिता था, तो राज के पिता, राज से फादर। अगर इस तरह का एस देख रहे हैं इसका मतलब राज से लिखा हुआ है तो राज का। अगर जैसे एप्पल्स माने सेब का, जैसे मान लीजिए Rams, R A M S, Rams, अगर इस तरह रहे तो राम्स तो राम का, ठीक है, वही ध्यान रखना है। तो गांव वाले ने उस आदमी को काउट कर लिया, पकड़ लिया, एंड और क्या पाया, F I N D, find का सेकेंड फॉर्म है फाउंड, पाया कि वह जो आदमी था राज के पिता था, ठीक है। तो अब फिर क्या हो रहा है नेक्स्ट, नाउ अब इट वाज क्लियर, यह स्पष्ट हो चुका था कि Raj was the real culprit, तो राज जो था ना हकीकत में सच्ची में अपराधी था। हाँ, तो यह पता हो चुका था कि राज जो था रियल कल्प्रिट, माने हकीकत में वो अपराधी कौन था, तो राज था। यहाँ से अब देखिए राज ने बोला था ना पेड़ को, तो जरूर उसी ने कुछ सेट किया होगा। अभी पता चला, तो कौन पता चला कि राम जो था, तो राम हकीकत में कौन दोषी था, तो राम दोषी था।
द पंचायत पीपल, और पंचायत के जो आदमी थे, देखिए कॉन्फिस्केटेड, कॉन्फिस्केटेड, कॉन्फिस्केट माने जब्त कर लेना, ठीक है। तो पंचायत के जो लोग थे कॉन्फिस्केटेड माने जब्त कर लिया पैसे को, किससे? तो राज से। And handed it to Ram, और किसको दे दिया? राम को। हैंडेड माने दे दिया, किसको दे दिया? तो राम को दे दिया, ठीक है। तो राम टुक, राम ने लिया, T A K E, T A K E, take का सेकेंड फॉर्म टुक, राम ने लिया। What was his due share, his due share मैंने जितना उसका हिस्सा था ना उतना ही लिया। तो राम लिया व्हाट वाज जो था हिज ड्यू शेयर, देखिए हिज ड्यू शेयर जितना उसका हिस्सा था वही लिया। And return the balance amount, और वापस कर दिया, रिटर्न माने वापस कर दिया, द बैलेंस अमाउंट बचा हुआ रुपया टू राज, किसको? तो राज को, राम ने, ठीक है। तो राम ने जितना सा पैसा लिया जितना उसके हिस्से में था और वापस कर दिया बचा हुआ अमाउंट को, किसको? तो राज को। द विलेजर्स अप्रिशिएटेड, गांव वालों ने तारीफ किया, अप्रिसिएट मैंने तारीफ करना, अप्रिसिएटेड तो तारीफ किया, राम्स राइचियस बिहेवियर, तो राइचियस बिहेवियर माने अच्छा व्यवहार, अच्छा व्यवहार, तो उसके अच्छा व्यवहार, इंसाफ वाला व्यवहार को देखकर, चलन को, बर्ताव को देखकर गांव वालों ने तारीफ किया। तो मोरल क्या है? तो ट्रूथ विंस, सच्चाई जीतती है, ट्रूथ विंस माने सच्चाई जीतती है। तो थैंक यू फ्रेंड्स। तो इस कहानी से हमें क्या-क्या मोटिव में मोटिवेशन मिला और क्या इंस्पिरेशन मिला कि हमें सच्चाई पर ही रहना है और सच्चाई से काम करना है। तो थैंक यू।